जय हिंद guys, now start our next video lecture. अपनी कड़ी को आगे बढ़ाते हैं। जैसा हमने आपसे वादा किया था कि score card जारी होने के बाद एक हम लोग expected cutoff की बात करेंगे और रिजल्ट कब जारी होगा इसके बारे में हम लोग थोड़ा बात करेंगे। वैसे तो ये एनटी वाले ही बता सकते हैं भाई साहब की ये csirnetjrf का कब रिजल्ट जारी करने जा रहा है। दो महीने से अधिक हो चुका है एग्जाम इनको लिए हुए, अभी तक ये रिजल्ट नहीं दे पाया है। एक बहुत बड़ी विडंबना है, ऐसा एनटीए द्वारा नहीं करना चाहिए। वहीं यूजीसी का है तो एक महीने के अंदर सारी उनकी प्रक्रिया हो जाती है और सीएसआईआर नेट जो बेचारे हमारे बच्चे दो लाख भी, दो लाख ही एग्जाम दिए हैं, जबकि वहाँ सेवन एट लाख के बीच की बात है, तो उनका रिजल्ट एक महीने के पहले आप जारी कर देते हैं और csirnet-jrf बेचारे दो महीना बीत जाता है, उसके बाद भी वो रिजल्ट के लिए इंतजार करते हैं। तो ऐसा एनटीए जो भिन्नता पैदा कर रहा है यूजीसी नेट और सीएसआईआर नेट के बीच ना, थोड़ा अच्छा नहीं लगता है। बच्चों के जो भविष्य के साथ ऐसा खिलवाड़ है या उनको कसमकस में डाला जाता है, सही नहीं है। आप भी कमेंट के द्वारा बताएं क्या ये उचित है, ऐसा भिन्नता होनी चाहिए, अच्छा नहीं लगता है। खैर बहरहाल हम अपने मेन मुद्दे पे आते हैं। जैसा हमने कहा था कि आप कमेंट करके बताइए कि जो score card जारी हुआ है उसमें आपका नंबर इंक्रीज है या डिक्रीज है, कट ऑफ क्या जाएगी। तो हमने एक यहाँ स्टैटिकल डाटा, एक अनुमान के बारे में बात की है। जनरली अनुमान नियर अबाउट सही ही आता है, थोड़ी बहुत मार्जिन की बात होती है तो तो भाई जनरली बहुत सारी चीज़ों पे डिपेंड करता है, बड़ी टेक्निकल चीज़ें आती हैं। तो कभी इस पर भी हम लोग वीडियो लेक्चर्स बनाएंगे, क्या इनका प्रोसेस है, कैसे है, कि कितने जे आर एफ कितने एल एस निकालते हैं, कैसी होती है। तो बहरहाल अभी हम लोग बात करने जा रहे हैं कट ऑफ क्या जानी चाहिए। तो ये जून 2022 के जरा कट ऑफ के बारे में देखिए। ये, ये जो पेपर आया था ना, ये पेपर टफ था, तो डेफिनेटली हमारी जो रैंकिंग गई थी जे आर एफ की वो लो थी, मार्क्स लो गया था, देख ही रहे हैं। अनरिजर्व का 48.38 गया था, कम गया था। ई डब्ल्यू एस का 42.75 है, ओबीसी का 40 पॉइंट समथिंग है। इसी तरीके से एल एस का भी आप देख सकते हैं 43.542 है, 38.475 है, देखिए 36.450 है ओबीसी का। बाकी सबका एज it is देख लीजिए। इसके बाद हम नेक्स्ट चीज दिखा रहे हैं कि जो एग्जाम ये हुआ था आपका जून का, जो दिसंबर, ये देखिए दिसंबर और जून जो है वो साइकिल मर्ज कर दी गई थी, क्योंकि दिसंबर सॉरी 2022 दिसंबर में वो एग्ज़ाम नहीं हुआ था, वो जून में एग्ज़ाम हुआ था, उसकी मर्ज साइकिल की गई थी और बहुत सारी बातें की गई थी कि सीट जो होगी ना वो बढ़ेगी, बट किसी की सीट नहीं बढ़ी। पता नहीं क्या माया जाल था, भगवान ही जाने, आज तक भी वो रहस्य है। मर्ज करने के बाद यूजीसी ने सीट बढ़ा दी थी, लेकिन ये सीएसआईआर वाले सीट नहीं बढ़ाए थे, पता नहीं क्यों नहीं बढ़ाए थे, ऐसा क्यों किए थे, भगवान ही जाने इनकी महिमा। तो ये पेपर थोड़ा मॉडरेट था, इजी तो हम नहीं कह सकते हैं क्योंकि इस स्तर पे जो कंपटीशन है हमारा इजी नहीं है भाई साहब, वो टफ ही है और या मॉडरेट है। तो ये मॉडरेट था, मतलब 2022 के कंपैरिजन में ये मॉडरेट था। तो यहाँ देखिए बड़ा वो अनएक्सपेक्टेड ढंग से उछाल आया था जेआरएफ में, नियर अबाउट 109 गया है आपका जेआरएफ का। अनरिजर्व के लिए ईडब्ल्यूएस का 47 था, ओबीसी का भी आपका 46 पॉइंट समथिंग था। कहने का मतलब क्या है कि जबरदस्त एक उछाल देखने को मिला इसमें जो आपका जेआरएफ है। एलएस में भी उसी तरीके की बात आई, यहाँ कम नहीं था, वो भी देख ही रहे हैं आप, अनरिजर्व से लेकर के पूरी कैटेगरी देखिए यहाँ, तो एक उछाल की बात है। अब रही बात की ये जो 2024 है इसका हमारा जो है कट ऑफ किया जा सकता है, तो मेरे लिहाज से जो हमें लगता है ना कि वो जो 2023 का रहा है, चाहे बात वो जेआरएफ के लिए कही जाए या वो बात आपके लिए एलएस की की जाए, नियर अबाउट 2023 का जो कट ऑफ है उसी के अराउंड रहना चाहिए। मतलब हमें जो लगता है, जो मेरी उम्मीद है, जो पेपर का जो आकलन हुआ है इसी के आसपास वो रहना है। बहुत बड़ा कोई वेरिएशंस देखने को नहीं मिलेगा। और बहरहाल रिजल्ट की हम सब लोग उम्मीद ही कर रहे हैं जल्दी आ जाए। भगवान से प्रार्थना भी है कि जितना जल्दी हो सके रिजल्ट आ जाए, क्योंकि इसके बाद इन लोगों का नहीं हो सकेगा बेचारों का, फिर अगेन वो जून की तैयारी करेंगे। ये जो कसमकस चल रहा है, एनटीए जारी कर दे तो अच्छा है, जितना जल्दी जारी कर दे उतना अच्छा है। तो थैंक यू गाइस, जय।